एक Short Story कई सारी चीज़ों से मिलकर बनी होती है। जैसे बॉडी में कई सारे पार्ट्स होते हैं ना, वैसे ही Short Story में भी कई सारे एलिमेंट्स होते हैं। राइटर Short Story को बहुत ही सिस्टमैटिक वे में लिखता है, बहुत सारे एलिमेंट्स को ऐड करके Short Story लिखी जाती है। Short Story के उन्हीं एलिमेंट्स को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। Hello guys, welcome to my channel, this is Rubeena Yusuf. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक Short Story में मेनली फाइव एलिमेंट्स होते हैं। सबसे पहला प्लॉट, दूसरा सेटिंग, तीसरा कैरेक्टर, फिर थीम एंड लास्ट है पॉइंट ऑफ व्यू। सो इन पांच चीज़ों से या इन पांच एलिमेंट्स से मिलकर बनी होती है हमारी Short Story. इन्हें वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले प्लॉट। जैसे बॉडी में सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट दिल होता है, वैसे ही Short Story में प्लॉट होता है। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है Short Story का। कहानी में जो जो इवेंट्स होंगे वो कैसे कैसे होंगे, कब कब होंगे, उन इवेंट्स की क्या सीक्वेंस होगी। इवेंट्स की जो सीक्वेंस होती है ना, उसे ही प्लॉट कहते हैं। कहानी में इवेंट्स सीक्वेंस में होना कितना ज़रूरी है वो आप जानते ही हैं। सपोज़ अगर स्टोरी का इंट्रोडक्शन स्टोरी के लास्ट में बताया जाए तो स्टोरी बेकार हो जाएगी। तो गाइस, प्लॉट मीन्स स्टोरी में होने वाले इवेंट्स का सीक्वेंस। अब देखते हैं कि प्लॉट में क्या-क्या होता है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, जिसे हम एक्सपोजिशन भी बोलते हैं। इंट्रोडक्शन में हमें बताया जाता है कि कहानी किस जगह की है और किस टाइम की है। इंट्रोडक्शन में हमें एक बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन मिल जाती है स्टोरी के बारे में। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अभी जल्दी ही एक Short Story डिस्कस करी है, the murders in the Rue Morgue. उस कहानी की स्टार्टिंग में ही रीडर्स को पता चल जाता है कि स्टोरी पेरिस की है और 1840 का टाइम है। तो इसे ही कहते हैं इंट्रोडक्शन। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, लिंक दे दूंगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। नेक्स्ट है ओपनिंग इंसिडेंट। ओपनिंग इंसिडेंट में जो कहानी का हीरो होता है उसके पास धीरे-धीरे प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाती हैं। एक तरह से कह सकते हैं कि ओपनिंग इंसिडेंट में Short Story सही मायने में स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट है राइजिंग एक्शन। इसमें ऐसे ऐसे इवेंट्स होते हैं जिससे प्रॉब्लम्स और ज़्यादा बढ़ने लगती हैं। बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड इवेंट्स होते हैं जिससे प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाती है। नेक्स्ट इज़ क्लाइमेक्स। ये सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट होता है प्लॉट का। इस पार्ट में रीडर को सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आता है और बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी होता है कि अब आगे क्या होने वाला है। इसमें होता ये है कि जो प्रॉब्लम्स आती हैं कहानी के हीरो के लाइफ में वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती हैं। सब कुछ हीरो के साथ बुरा बुरा होने लगता है। विलन हीरो से ज़्यादा पावरफुल हो जाता है या जो प्रॉब्लम हीरो फेस कर रहा है वो ज़्यादा पावरफुल हो जाती है और हीरो कमज़ोर पड़ जाता है। ये तो आपने मूवीज़ में भी या सीरियल्स में भी देखा होगा कि एक ऐसा टाइम आता है जब हीरो के साथ बहुत बुरा बुरा होने लगता है, वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर पड़ जाता है, उसके अकॉर्डिंग एक भी चीज़ नहीं होती, विलन ताकतवर हो जाता है।
जैसे कि आपने एक मूवी देखी होगी फ्लाइंग जट, उसमें जो विलन होता है राका, वो कितना ज़्यादा पावरफुल हो जाता है हीरो के मुकाबले में। फिर ऑडियंस के अंदर बड़ा सस्पेंस होता है कि अब क्या होगा। नेक्स्ट इज़ फॉलिंग एक्शन। इसमें बड़ी राहत मिलती है। फॉलिंग एक्शन में ये होता है कि हीरो जितनी भी प्रॉब्लम्स फेस कर रहा था सब सॉल्व हो जाती है, और अगर विलन होता है तो उस विलन का खात्मा हो जाता है इस फॉलिंग एक्शन में। Next and last is resolution. अब प्रॉब्लम तो सॉल्व हो चुकी है फॉलिंग एक्शन में ही, तो अब क्या होगा, कहानी का दी एंड। तो गाइस रिजॉल्यूशन में क्या होता है, रिजॉल्यूशन में कहानी की एंडिंग होती है। तो गाइस ये सब होता है प्लॉट में। सबसे पहले कहानी में इंट्रोडक्शन दिया जाता है, फिर कहानी स्टार्ट होती है जिसे ओपनिंग इंसिडेंट कहते हैं, फिर प्रॉब्लम्स आती हैं जिसे राइजिंग एक्शन कहते हैं, फिर प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं जिसे क्लाइमेक्स बोलते हैं, एंड फिर फॉलिंग एक्शन में सॉल्यूशन होता है एंड रिजॉल्यूशन में एंडिंग हो जाती है। तो गाइस ये था प्लॉट। अब नेक्स्ट है सेटिंग। सेटिंग मीन्स कहानी की जगह और कहानी का टाइम। कहानी की जगह यानी कि कहाँ की स्टोरी बताई जा रही है, जैसे कि लंदन, पेरिस या कोई भी प्लेस हो सकती है। और स्टोरी का टाइम यानी कि किस टाइम की स्टोरी बताई जा रही है, जैसे कि 1840, 1920, 2012 या कोई भी टाइम हो सकता है। तो गाइस सेटिंग में क्या-क्या आता है, तो आंसर है सेटिंग में दो चीज़ें आती हैं, स्टोरी का टाइम एंड प्लेस। अब स्टोरी में सेटिंग बताने का फ़ायदा ये रहता है कि रीडर को टाइम और प्लेस जानने के बाद एक आइडिया हो जाता है कि उस टाइम में और उस प्लेस में कैसा इन्वायरमेंट रहा होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम एक शॉर्ट स्टोरी पढ़ रहे हैं और उसमें सेटिंग दी है इंडिया और टाइम दिया है 1857 का, तो हमें उस टाइम के इन्वायरमेंट की अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि हाँ 1857 के टाइम में इंडिया आज़ाद नहीं था, हमारा देश अंग्रेज़ों का गुलाम था। तो ये इंपॉर्टेंस होती है सेटिंग की स्टोरी में। गाइस वीडियो हेल्पफुल लग रही है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। मेरा टारगेट है 200 लाइक्स का, प्लीज़ कंप्लीट करवा देना। Next is characters. Characters यानी कि कोई भी इंसान या एनिमल या कोई भी चीज़ कहानी में जो कहानी में एक्ट कर रहा है या डायलॉग बोल रहा है, अब वो चाहे एनिमल हो या पर्सन हो या फिर कोई ऑब्जेक्ट हो, उन्हें कहा जाता है कैरेक्टर्स। बिना कैरेक्टर्स के कोई स्टोरी हो ही नहीं सकती। अब भाई कोई तो होगा ना जो एक्ट करेगा, डायलॉग्स बोलेगा स्टोरी में। अगर कोई होगा ही नहीं कहानी में तो स्टोरी कैसे बनेगी। अब कैरेक्टर्स भी बहुत तरह के होते हैं। हीरो और विलन तो सबको पता ही होगा, लेकिन लिटरेचर के टर्म्स में हीरो को प्रोटैगनिस्ट कहा जाता है। तो कहानी के हीरो को क्या कहा जाता है? प्रोटैगनिस्ट। वैसे ही कहानी के विलन को एंटागोनिस्ट कहा जाता है। नेक्स्ट है static and flat character. Flat character का ये मतलब नहीं है कि वो चपटा होगा। फ्लैट या स्टैटिक कैरेक्टर उन कैरेक्टर्स को कहा जाता है जिनका बिहेवियर स्टोरी के स्टार्टिंग से लेकर स्टोरी के एंड तक सेम रहता है, कोई चेंजेस नहीं होते।
अगर उसका बिहेवियर स्टोरी में अच्छा है तो वो पूरी स्टोरी भर उसका बिहेवियर अच्छा ही रहेगा, लेकिन अगर बुरा बिहेवियर है तो बुरा ही रहेगा। शॉर्ट में हम कह सकते हैं कि पूरी स्टोरी में सेम बिहेवियर रहता है स्टैटिक या फ्लैट कैरेक्टर का। Next is dynamic character. Dynamic character static character का बिल्कुल ऑपोजिट होता है। डायनेमिक कैरेक्टर वो कैरेक्टर होते हैं जिनका बिहेवियर पूरी स्टोरी में बदलता ही रहता है। ऐसे कैरेक्टर्स अगर स्टोरी में अच्छे हैं तो कभी बुरे बन जाएंगे, बुरे हैं तो अच्छे बन जाएंगे, लेकिन इनका ये बिहेवियर ऐसे ही नहीं बदलता। सिचुएशंस को देखकर अपना बिहेवियर बदलते हैं ये कैरेक्टर्स। स्टोरी की स्टार्टिंग में ये कैरेक्टर बिल्कुल नॉर्मल सा कैरेक्टर लगता है, लेकिन स्टोरी के आगे बढ़ते बढ़ते ये कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इन कैरेक्टर्स का बिहेवियर पूरी स्टोरी पर काफ़ी ज़्यादा बड़ा इफेक्ट डालता है। नेक्स्ट है राउंड कैरेक्टर्स। राउंड कैरेक्टर्स वो कैरेक्टर्स होते हैं जो रीडर्स को ऐसा लगेगा एकदम रियल लाइफ का है कोई। उनमें बहुत सारी क्वालिटीज़ होंगी जिससे रीडर्स सरप्राइज हो जाते हैं। वो स्टोरी में ऐसी चीज़ें कर देते हैं जिससे रीडर्स शॉक हो जाते हैं कि अच्छा ये ये भी कर सकता है। फॉइल कैरेक्टर वो कैरेक्टर्स होते हैं जो कहानी के हीरो की हेल्प करते हैं प्रॉब्लम को एक अलग तरह से देखने में। स्टॉक कैरेक्टर्स वो कैरेक्टर्स होते हैं जिनकी स्टोरी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होती, अगर वो स्टोरी में ना भी रहें तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसे कैरेक्टर्स रीडर्स को याद नहीं रहते, रीडर्स का इतना फोकस नहीं रहता इन पर। तो ये थे कैरेक्टर्स। नेक्स्ट एलिमेंट है थीम। थीम यानी कि पूरी स्टोरी के थ्रू राइटर क्या मैसेज पहुंचाना चाहता है रीडर्स तक, वो मेन आइडिया क्या है जो राइटर स्टोरी में बताना चाहता है उसे ही थीम कहते हैं। जो भी मेन आइडिया है यानी कि जो भी थीम डिसाइड करी है राइटर ने स्टोरी की, वो हमें पूरी स्टोरी में देखने को मिलेगी। अब वो थीम कुछ भी हो सकती है, जैसे कि love, freedom, gender equality etcetera. For example again मैं उसी मूवी का एग्जाम्पल लूँगी थीम को समझाने के लिए, फ्लाइंग जट। फ्लाइंग जट में हमें क्या मैसेज दिया गया है कि हमें पॉल्यूशन नहीं करना चाहिए। तो उस मूवी की थीम ये थी कि ह्यूमंस को अवेयर किया जाए कि पॉल्यूशन हमारे लिए कितना हार्मफुल होता जा रहा है। नेक्स्ट है point of view. Point of view यानी कि शॉर्ट स्टोरी को कौन सुना रहा है। जो भी शॉर्ट स्टोरी हम पढ़ते हैं उसे कोई ना कोई हमें सुना रहा होता है, या तो खुद कहानी का मेन कैरेक्टर हमें कहानी सुनाता है, या तो मेन कैरेक्टर का कोई रिलेटिव या फ्रेंड होता है वो हमें कहानी सुनाता है, या कोई कहानी के बाहर का नैरेटर होता है जो कहानी के अंदर नहीं होता है वो कहानी सुना रहा होता है। तो पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब यही है कि राइटर किसके नज़रिए से, किसके पर्सपेक्टिव से, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से हमें कहानी सुना रहा है। तो गाइज़ ये थे एलिमेंट्स शॉर्ट स्टोरी के। आई होप गाइज़ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.